नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, एक्सेल में एक कॉमन प्रॉब्लम है, किसी भी सेल में अगर आप नंबर ऐड करते हैं उससे पहले आप ज़ीरो को ऐड नहीं कर सकते। तो आज का जो वीडियो है वो इसी टॉपिक के ऊपर है, किसी भी नंबर से पहले आप ज़ीरो को कैसे ऐड करेंगे उसका ही प्रोसेस मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा। खासकर इसका यूज़ बैंक अकाउंट नंबर में ज़्यादा होता है और बैंक अकाउंट नंबर में नंबर कभी-कभी 11 से ज़्यादा भी हो सकता है। एक्सेल में अगर आप 11 डिजिट से ज़्यादा ऐड करते हो तो वो नंबर पूरा आपको एक्सेल सेल में नहीं दिखाएगा। तो इस प्रोसेस के थ्रू आप वो नंबर को भी पूरा एक ही साथ एक ही सेल में देख सकोगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं कुछ बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे ऐड करूँगा। ये देखिए मैंने एक बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे ऐड किया है और सामने मैंने लिखा है ज़ीरो। जब भी मैं एंटर करके नीचे आऊँगा तो सामने जो मैंने ज़ीरो लिखा है वो देखिए यहाँ पे हाइड हो जाएगा। तो इसी ज़ीरो को अगर आपको ऐड करना है तो एक प्रोसेस मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। उस प्रोसेस को यूज़ करके आप अपने हिसाब से किसी भी नंबर के पहले ज़ीरो ऐड कर सकते हो। इसके लिए आपको होम टैब से नंबर ग्रुप बटन में जाके क्लिक करना है। ये देखिए नंबर ग्रुप और यहाँ से ये है ग्रुप बटन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही फॉर्मेट सेल नाम का एक डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ से कैटेगरी से आपको कस्टम में जाके क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही ऊपर यहाँ पे आपको टेक्स्ट सैंपल दिखाएगा और नीचे टाइप में जनरल लिखा हुआ होगा। इसको आपको इरेज करके सेल में जितना कैरेक्टर आपको ऐड करना है उतना ज़ीरो आपको यहाँ पे टाइप करना होगा। और यहाँ पे आप सैंपल में देख सकते हो, अब मैं जब एक ज़ीरो ऐड करूँगा तो ऑटोमेटिकली मेरे नंबर से पहले एक ज़ीरो ऐड हो गया है। आप जितना ज़ीरो यहाँ पे ऐड करोगे तो ऑटोमेटिकली वो वहाँ पे ऐड होता जाएगा। आप अपने ज़रूरत के अनुसार ज़ीरो यहाँ पे ऐड करके जस्ट एक बार ओके कर दीजिए। ये देखिए ऑटोमेटिकली मेरे नंबर से पहले वो ज़ीरो ऐड हो गया है। अब मैं यहाँ पे और कुछ बैंक अकाउंट नंबर को ऐड कर दूंगा। दोस्तों एक्सेल में अगर किसी भी सेल में 11 से ज़्यादा नंबर आप ऐड करते हैं तो वो नंबर्स इसी फॉर्मेट में आते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए plus twelve plus twelve plus twelve और नीचे प्लस थर्टीन, मतलब कि ऊपर के जो तीन सेल है वहाँ पे 12 से ज़्यादा नंबर और नीचे के सेल में 13 से ज़्यादा नंबर ऐड है। इनको भी मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके सेम प्रोसेस फॉलो करके पूरा नंबर यहाँ पे दिखाऊंगा। तो इसके लिए मैंने इनको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद मैं चला जाऊंगा फिर से नंबर के ग्रुप बटन में। ग्रुप बटन में जाके क्लिक करने के बाद फॉर्मेट सेल नाम का एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ से आपको कस्टम में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद टाइप के अंदर जनरल से इसको इरेज करके आपको यहाँ पे ज़ीरो टाइप करना है। मतलब कि 12 प्लस वन थर्टीन ज़ीरो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा। टाइप करने के साथ देखिए ऊपर यहाँ पे ज़ीरो आ गया है। अपने हिसाब से आप जितना ज़ीरो चाहो उतना ऐड कर सकते हो। जस्ट एक बार ओके करेंगे।
ओके करने के साथ ही आपके नंबर से पहले ज़ीरो ऐड हो जाएगा। ये देखिए, तो इस प्रोसेस को फॉलो करके आप किसी भी नंबर से पहले एक्सेल के सेल में ज़ीरो ऐड कर सकते हो। अब मैं आपको किसी भी नंबर से पहले ज़ीरो ऐड करने का एक फॉर्मूला नीचे दिखाऊंगा। तो इसके लिए नीचे मैं यहाँ पे कुछ नंबर को ऐड कर लूँगा और यहाँ पे मैं आपको फॉर्मूला ऐड करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे इक्वल टेक्स्ट, फिर फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे, फिर आपको यहाँ पे इस सेल को सिलेक्ट करना है वैल्यू में, फिर देंगे एक कॉमा, कॉमा देने के बाद डबल कोटेशन को यहाँ पे ओपन करेंगे और टाइप करेंगे टोटल फाइव टाइम ज़ीरो, मतलब कि पाँच ज़ीरो को यहाँ पे टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद कोटेशन को क्लोज करेंगे, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही यहाँ पे देखिए वो नंबर जो है वो यहाँ पे आपको ज़ीरो के साथ दिखाएगा, ये देखिए। और बाकियों में सेम फॉर्मेट अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। ये देखिए सारे नंबर्स में पहले ज़ीरो ऐड हो गए हैं। आप अगर यहाँ पे एक से ज़्यादा दो ज़ीरो चाहते हैं तो फिर से किसी भी सेल में क्लिक कीजिए और फॉर्मूला को एडिट करके जहाँ पे मैंने पाँच ज़ीरो लिखे थे वहाँ पे आप छः कर दीजिए और उसके बाद एक बार एंटर कीजिए और उसके साथ ही दो ज़ीरो यहाँ पे अप्लाई हो गया है। बाकी में भी अप्लाई करने के लिए जस्ट एक बार ड्रैग करके फिल कर दीजिए, ये देखिए। तो दोस्तों ये दो थे सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके किसी भी सेल में नंबर से पहले आप ज़ीरो को ऐड कर सकते हो microsoftexcel में। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.